चीज, now we come to the mainly on the use of Blackmagic, ठीक है। अब हम डायरेक्ट काले जादू के जो इस्तेमाल होता है उसके ऊपर हम आते हैं। तो देखिए, कई लोगों की ये मान्यता होती है और इस मान्यता को तोड़ने वालों में जो मैं सबसे पहले नाम लेना चाहूँगा वो Rudolfsteiner का लेना चाहूँगा। Rudolfsteiner एक ऑस्ट्रियन स्पिरिचुअल फिलोसफर और साइंटिस्ट रहे हैं, ठीक है। Rudolfsteiner जो ऑस्ट्रिया एक कंट्री है और उसके ये साइंटिस्ट रहे हैं, इन्होंने प्रोफेसर थे और इन्होंने Blackmagic के ऊपर, मतलब स्पिरिचुअल वर्ल्ड के ऊपर अपनी एक थीसिस लिखी, मतलब थीसिस यानी रिसर्च अपनी की। जब वो रिसर्च कर रहे थे तो वो अफ्रीका के एक जंगल में जाते हैं और वो जिक्र करते हैं, जब उन्होंने अपनी स्टडी कंप्लीट की तो वो वहाँ पर है ना, जो ट्राइबल कम्युनिटी होती है, ट्राइबल कम्युनिटी जो जंगलों में रहते हैं, आदिवासी जो समुदाय होते हैं, ऐसे लोग, तो वो उनसे मिलते हैं और वहाँ पर एक घटना का वो जिक्र करते हैं। वो कहते हैं कि जब मैं उनसे मिला, मैंने उनको बताया कि मैं ऐसे ऐसे मतलब इन चीज़ों पे रिसर्च कर रहा हूँ, तो क्या वाकई जो Blackmagic जैसी कोई चीज़ होती है? तो उन सबने बोला कि हाँ, वाकई ये चीज़ एग्जिस्ट करती है। तो वो तो एक वैज्ञानिक ठहरे थे, अब जब तक वो अपनी आँखों के सामने कोई एग्जाम्पल, कोई ऐसी घटना देख ना ले, तब तक वो विश्वास करने वालों में से नहीं थे। अब होता क्या है कि एक पेड़ होता है, ठीक है, पेड़ जो कि बहुत ही हरा भरा पेड़ होता है और नया पेड़ होता है, तो Rudolfsteiner उसको टेस्टिंग करते हैं, पेड़ की टेस्टिंग कर लेते हैं कि हाँ ये जो पेड़ है ये ज़्यादा पुराना नहीं है, अभी हरा भरा है एकदम, इसके ऊपर पत्तियां हैं। तो वो जो आदिवासी होते हैं वो उस पर कुछ अपने जो स्पेल होती है, स्पेल यानी मंत्र होते हैं, वो पढ़ना चालू करते हैं और देखते देखते विद इन फोर डेज या वन वीक के अंदर में ही वो पूरा का पूरा हरा भरा पेड़ मुरझा के और टूट के गिर जाता है। तो ये एग्जाम्पल देख के वो बहुत ही हैरान हो गए, ठीक, वो बहुत ही उनको मतलब ही वॉज टोटली अमेज्ड कि how is it possible that a green tree is going to collapse, और मतलब अपने समय से पहले ही कोलैप्स हो गया। तो ऐसा एग्जाम्पल देखा उन्होंने, और भी दो तीन तरीके के एग्जाम्पल उनके सामने उन्होंने दिखाए। अब उनका फिर ये सवाल आया कि आखिर ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, तो वो एक सीधा सा एग्जाम्पल देते हैं जो कि आप अपने डेली लाइफ में भी देखते होंगे कि कोई भी इंसान, वो कहते हैं कि इसके लिए कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है। जब भी आप किसी एक चीज़ पर कंसंट्रेशन फुल कर पाते हैं तो आप उस चीज़ को कंट्रोल करने लगते हैं। जैसे आपने देखा होगा, ये हर एक इंसान में भी ये चीज़ होती है कि जब भी हम गुस्सा करते हैं, कभी आपने देखा होगा कि सामने वाला आपकी बात गुस्से में ज़्यादा मान जाता है। अब वो मानता क्यों है? क्योंकि जब आप गुस्सा करते हैं ना तो आपकी जो आंखें हैं, आंखें एक जगह पे टिक जाती हैं और आपका पूरा फोकस यानी पूरी बॉडी आपकी गुस्से करने में लग जाती है और एक पर्टिकुलर बंदे पे जाके टिक जाती है। एक विशेष बंदे पे आपकी जो पूरी बॉडी का कंसंट्रेशन है वो टिक जाता है और आंखों के जरिए आपकी जो पूरी बॉडी लैंग्वेज होती है उसके जरिए आप एक कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक, जो कि एक मतलब देखने में पैसिव कम्युनिकेशन लग सकता है क्योंकि आप ना शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं ना ऐसा कुछ, लेकिन वो इतना एक्टिव कम्युनिकेशन होता है कि वो आपकी बातों को उसको कन्विंस कर देगा, ठीक है। तो वो ऐसे ही कहते हैं कि जब भी हम फुल कंसंट्रेशन के साथ किसी भी चीज़ पे फोकस करते हैं और उसकी हम जो अवस्था है उसको चेंज करने में समर्थ होते हैं, ठीक है। ये पॉसिबल है कि आप अपने कंसंट्रेशन से दूसरों के विचारों को, दूसरों के थॉट्स को और दूसरे की जो फिजिकल अपीयरेंस है उसको चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे वो वहाँ पर एग्जाम्पल देते हैं और उसके बाद में ये चीज़ जो Rudolfsteiner होते हैं वो जिक्र करते हैं। और ऐसे एग्जाम्पल जब मैं आर्टिकल पढ़ रहा था तो मैंने ऐसे कई एग्जाम्पल भी पढ़े जहाँ पर आपको जान के हैरानी होगी कि जो Islamic State of Iraq and Syria है, जिसे आप पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा आर्थिक संगठन, आतंकी संगठन के नाम से जानते हैं, ये सब भी लोगों को ब्रूटली यानी बहुत ही क्रूरता से इसलिए मारते हैं क्योंकि इनका भी विश्वास होता है कि अगर हम लोगों को बुरी तरीके से मारेंगे या एक स्पेसिफिक फॉर्म में करके मारेंगे, जैसे कि आपने देखा होगा कि कई बार लोगों को पिंजरे में बंद कर दिया, पिंजरे में जिंदा लोगों में आग लगा दी, या सबके सामने ऑरेंज कपड़ों को सिलेक्ट करना, ऑरेंज कपड़े पहना के फिर उनके जो बी हेडेड करना यानी गला काट देना, ये सब बी हेडेड कर देना। तो ऐसी जो चीज़ें होती हैं ये सब क्या करते हैं, इनकी भी एक अपनी सोच है कि इससे इनकी नेगेटिव पावर एक्सपेंड हो जाएगी, ठीक है। नेगेटिव पावर एक्सपेंड होने के कारण इनका जो एम्पायर है वो धीरे-धीरे एक्सपेंड करता जाएगा। हमारे विश्व के हर एक कोने में कई धर्मों, कई जातियों और कई संस्कृति को मानने वाले लोग हैं और जिनकी अलग-अलग अपनी परंपराएं होती हैं और अपनी परंपराओं के ही अनुसार उनके कुछ रीति रिवाज होते हैं। और इन्हीं रीति रिवाजों के बेसिस पे आप देखेंगे कि कई सारी उनके जैसे कि पुराण हो गए या उनके कुछ ग्रंथ हो गए जिन्हें वो बहुत ही पवित्र मानते हैं, इनमें कई कहानियों का उल्लेख मिलता है। जहां पर अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी शक्तियों के इस्तेमाल की बात सामने निकल के आती है जिस पर विश्वास करना काफ़ी जो रहता है वो अजीब सा लगता है, ठीक है। काफ़ी अजीब सा होता है कि उन पे विश्वास करना, क्योंकि आज के भी समय में अगर हम देखेंगे तो जब भी बात आती है कि जैसे कि हिंदुइज्म में बात की जाती है, अगर आप Hanumanji की कथाओं के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको ये कहानी में जिक्र होता है कि उनके पास ऐसी शक्तियाँ थी कि वो अपनी जो बॉडी है, बॉडी की शेप को बहुत बड़ा कर सकते थे, जब अपनी मर्जी से छोटा कर सकते थे। और ऐसी ही तरह-तरह की कहानियाँ जो होती हैं वो दूसरे भी जो ग्रंथ होते हैं, दूसरी भी जो किताबें होती हैं वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है क्या क्या इस प्रकार की जिन भी शक्तियों की बात की जाती है, भले ही अगर उसे नेगेटिव वे में किया जाता है यूज़, जैसे कि आप Blackmagic के नाम से जानते हैं, काला जादू के नाम से जानते हैं, ठीक है, पॉजिटिव एनर्जी होती है। पॉजिटिव एनर्जी क्या होती है कि देखिए, पहले हम दोनों में फ़र्क समझते हैं कि जो शक्तियाँ होती हैं, शक्तियाँ कितनी तरीके की होती हैं। तो जो मेनली होते हैं, मोटे तौर पर अगर मैं बताऊँ आपको, तो दो तरीके की एनर्जी इस पूरे वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती है। एक होती है पॉजिटिव एनर्जी, जिसे आप सकारात्मक ऊर्जा कहते हैं, और एक होती है नेगेटिव एनर्जी, जिसे हम नकारात्मक ऊर्जा के नाम से जानते हैं। अब सकारात्मक ऊर्जा क्या होती है? सकारात्मक ऊर्जा एक ऐसी ऊर्जा होती है जिसका इस्तेमाल अच्छे कामों के लिए किया जाता है, जिसके पीछे का जो इंटेंशन होती है, जो इरादा होता है, वो कुछ ना कुछ नेक काम को करना होता है। जैसे कि जब भी आप अपने गॉड से, ठीक है, गॉड अपने भगवान से प्रेयर करते हैं कि आपको वो शक्ति दे ताकि आप अपने जीवन में जो भी आपने मिशन, एक गोल रखा हुआ है उसमें कामयाब हो सके, तो वहाँ पर जो एनर्जी आपको मिलेगी, ठीक है, वो एक आप अपने प्रेयर करते हैं गॉड पे, गॉड को प्रेयर करते हैं क्योंकि गॉड पे आप विश्वास रखते हैं कि वो किसी ना किसी तरीके से आपकी हेल्प करेंगे, और आप ऐसा बोल के एक एनर्जी का, एक पॉजिटिव एनर्जी का जो एटमॉस्फेयर है, एग्जिस्टेंस है, वो आप फील करते हैं, ठीक। ये हो गई पॉजिटिव एनर्जी। या आप कभी ऐसा होता है कि जब कई लोगों के बीच में आप जाते हैं जहाँ पर कई सारे जो मोटिवेशनल स्पीकर मौजूद है, कई सारे जो अपनी अपनी अच्छी स्टोरीज सुना रहे हैं, तो वहाँ पर एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाता है और वहाँ पर आप एक पॉजिटिव एनर्जी का अनुभव करते हैं। ये तो रही पॉजिटिव एनर्जी की बात। Now we come to the second energy and that is called the negative energy, ठीक है। अब नेगेटिव एनर्जी के बारे में बात करते हैं। नेगेटिव एनर्जी क्या होती है? नेगेटिव एनर्जी भी एक ही तरीके की एनर्जी है, ठीक है। हम उसे पॉजिटिव और नेगेटिव तब कह देते हैं एनर्जी को जब उसका इस्तेमाल अच्छे और बुरी चीजों के लिए किया जाने लगता है। तो नेगेटिव एनर्जी का मतलब होता है कि जब भी हम किसी एनर्जी का जो इस्तेमाल होता है वो बुरी चीजों के लिए करने लगते हैं तो उसको हम नेगेटिव एनर्जी कहते हैं। तो इसी तरीके से जब हमने, जैसे कि अभी हमने बात की हिंदुइज्म में बहुत ही प्रचलित एक कथा के बारे में, ठीक है, एक करेक्टर के बारे में जो Hanumanji का करेक्टर था कि उन्होंने अपने साइज को बड़ा कर लिया या छोटा कर लिया। कईयों का ये सवाल होता है कि, अ, मतलब was that possible to expand और कॉन्ट्रैक्ट your body, ठीक है। तो मैं इस पे कहना चाहूँगा जी हाँ, ये बिल्कुल सत्य घटना हो सकती है, ठीक है। इसकी पूरी पॉसिबिलिटी है कि वो अपने बॉडी के आकार को बड़ा या छोटा कर सकते थे। अब देखिए, ये जो मैं बात कह रहा हूँ ये ऐसा नहीं है कि मतलब बिल्कुल हवा में ही मैंने ये बात कह दी है, क्योंकि मैं आपको ये मॉडर्न टाइम में भी एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो दक्षिण अफ्रीका में, ठीक, दक्षिण अफ्रीका के मैक्सिको में एक कम्युनिटी है, ठीक, जो siminism को फॉलो करती है। siminism यानी जो ओझा लोग होते हैं, ठीक है, ओझा लोग होते हैं, इनकी जो कम्युनिटी होती है, इनमें अभी भी ये चीज़ बहुत ही सामान्य रूप से प्रचलित है कि वो अपने साइज को जो है वो दूसरे रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि किसी एक ओझा पर्सन का किसी चील के रूप में कन्वर्ट हो जाना, किसी सियार के रूप में कन्वर्ट हो जाना, ये बहुत ही आम सी बात होती है। आपको और मुझे ये सुनने में बहुत ही अजीब सा लगता है कि आखिर कोई इंसान अपने आप को किसी जानवर में कैसे बदल सकता है, लेकिन ये वहाँ पर बहुत ही प्रचलित है और उनमें कुछ ऐसी पावर्स हैं जिनके जरिए वो अपने आप को एक दूसरी बॉडी में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक, वो अमेरिका के जो मूल निवासी के रूप में जाने जाते हैं, जो ओ-, ओझा कम्युनिटी है। और ये लोग ऐसे रहते हैं जो कि जंगलों में रहते हैं, ये ज़्यादा मॉडर्न नहीं है। आप देखेंगे ना तो एडवांस नहीं होते हैं ये ज़्यादा कि जैसे आज के टाइम में हमारा मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर, ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं। ये जो जंगलों में रहते हैं, घने जंगलों में रहते हैं, वहाँ पर रहते हैं और इनके पार जो कंसंट्रेशन की पावर होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो ये तो रहा एक एग्जाम्पल। अब दूसरा एग्जाम्पल जो मैं बात करता हूँ वो मैं बात करने जा रहा हूँ telepathy के बारे में। telepathy एक तरीके की साइंस होती है। जैसे कि आपने कई बार सुना होगा कि जो पहले के समय में जो ऋषि हुआ करते थे, ऋषि मुनि हुआ करते थे, वो एक जगह पे बैठ के दूसरी जगह पे, यानी काफी किलोमीटर, कई सौ किलोमीटर दूर अगर कोई व्यक्ति बैठा है तो उसके साथ में बात कर सकते थे। वो बस अपनी आँखें बंद करते थे और आँखें बंद करने के बाद एक कनेक्शन, एक नेटवर्क वहाँ पर एस्टेब्लिश हो जाता था और वो अपनी बातों को, अपने थॉट्स को डिलीवर कर सकते थे दूसरे के मन तक और दूसरे के मन की बातें, बातें जान लेते थे। तो आखिर ये कैसे पॉसिबल था? ठीक है, mean many of the people in the modern time does not believe on these things, but this is the reality and this is called the telepathy science. अब ये होता किस वजह से, क्यों, मतलब कैसे ये जो पूरा प्रोसेस चलता था, आज के टाइम में ये पॉसिबल क्यों नहीं हो पाता, इनकी मैं आपको रीजन बताता हूँ। telepathy में होता क्या था कि जब भी आप इसको करने के लिए, इस प्रोसेस को करने के लिए आपको अपनी जो माइंड की फैकल्टी होती है इसको स्टेबल करना पड़ता है और एक ऐसी रीच पे जाना पड़ता है, एक ऐसी अवस्था में जाना पड़ता है जबकि आपका जो कंसंट्रेशन है वो ब्रेक ना हो पाए, और ये करना बेहद ही मुश्किल होता है। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है। तो पहले के समय में आप देखते थे कि लोग तपस्या करते थे, तो जो ये जो तपस्या करते थे ये क्या होता था, ये अपनी बॉडी पे, अपनी जो, अ, इंद्रियाँ होती हैं उन पे कंट्रोल पाने के लिए होता था। और जैसे ही जितना आप कंट्रोल कर लेंगे तो आप इन चीज़ों को धीरे-धीरे आप कनेक्शन को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। और इसके जरिए आप जो है अपने मन की बात दूसरों के मन तक पहुँचा सकते या दूसरों के मन के बात अपने तक पहुँचा सकते थे। अब हुआ क्या, जैसे जैसे ये चीज़ पहले प्रचलित थी, लेकिन जैसे जैसे हम मॉडर्निटी की तरफ मूव करते गए, नई नई टेक्नोलॉजियाँ आ गई, ठीक, और जैसे ही टेक्नोलॉजी आ गई तो टेक्नोलॉजी का यूज़ करने से ये चीज़ धीरे धीरे ख़त्म होती गई। जैसे कि आपको पता होगा एक प्रकृति का नियम होता है, प्रकृति हर उस चीज़ को ख़त्म कर देती है जिसकी ज़रूरत नहीं होती और हर उस चीज़ को पैदा कर देती है जिसकी ज़रूरत होने लगती है। जैसे कि विज्ञान में इसका एक एग्जाम्पल दिया जाता है, कभी भी आपने जिराफ की जो गर्दन देखी होगी वो इतनी लंबी क्यों होती है? क्योंकि पहले ऐसा नहीं है कि वो पैदा होते ही जिराफ की जो गर्दन है वो लंबी होने लगी थी, उनकी ज़रूरत के हिसाब से कि उनको पत्तियों को तोड़ने में, खाने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती थी, तो उनको जोर देना पड़ा अपने गर्दन पे और धीरे धीरे जो ऐसे ऐसे जीन उनके आने वाली जनरेशन में आ गए कि उनकी जो गर्दन है वो बड़ी होने लगी। तो इसी तरीके से जब जो telepathy था, ठीक है, जो ये संचार वाली जो टेक्नोलॉजी थी, जो वो अपने माइंड से कर लेते थे, जैसे ही टेक्नोलॉजी के न्यू न्यू इन्वेंशन आई, इसकी ज़रूरत खत्म होने लगी। लोगों को क्या करना है, अब लोगों को बातों को डिलीवर करना है तो वो फ़ोन के जरिए इजीली कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज कर लिया। आप ये थोड़ी है कि आप कंसंट्रेशन लगाने बैठेंगे, क्योंकि ये बहुत ही डीपली जाना पड़ता है इसको करने के लिए, तो ये धीरे धीरे ख़त्म होती चली गई, ठीक, शुरुआत से ही ख़त्म होती चली गई। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं एकदम मोबाइल आया तभी, लेकिन धीरे धीरे जब ज़रूरतें किताबों का, मतलब किताबों की इन्वेंशन हो गई, लोगों को लिखना पढ़ना आ गया, तो ऐसे वो अपने माइंड से चीज़ों को भेजने में असमर्थ होने लगे, क्योंकि उसकी ज़रूरत जो है वो ख़त्म हो गई।